बाइनोमियल का introduction क्लास हम लोग एक लेक्चर अपलोड कर चुके हैं, उसको आगे बढ़ाते हैं। सबसे ज़्यादा बाइनोमियल में एक्सपेंशन और उसका General Term बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो हम लोग यहाँ पे देखेंगे कि General Term कैसे लिख पाते हैं, कैसे लिखा जाए, इस बात को हम लोग यहाँ पर आज देखेंगे। सबसे पहले तो हमने एक्सपेंशन लिखा है। एक्सपेंशन का फार्मूला आपको बताया जा चुका था। अब यहाँ पे देख ध्यान देने वाली बात है कि x plus a की पावर n में देखिए, ये अगर इस टर्म को देखें nc0 x power n minus 0 a की पावर 0। अब इस वाले टर्म में यहाँ पर nc0 आ रहा है, बट बोला गया इसको फर्स्ट टर्म, तो फर्स्ट टर्म। अब जब सेकेंड टर्म बोला गया nc1 आया, x power n minus 1 a की पावर 1। थर्ड टर्म, जब हम थर्ड टर्म बोलेंगे nc2 आएगा, फोर्थ टर्म में nc3 आएगा। ऐसे ही अगर 20th term लिखेंगे nc19 आएगा। तो अगर यहाँ पर ncr आया है, x power n minus r a की पावर r आया है, तो हम इसको बोलेंगे r plus 1वां टर्म या tr plus 1। इसी को General Term बोलते हैं। क्या बोल रहे हैं? General term, ठीक है। अगर हम लोग यहाँ पे जैसे इसको लिखने जा रहे हैं तो यहाँ पे nc1 लिखा है, इसको हम लोग क्या करेंगे, सेकेंड टर्म लिखेंगे। अगर यहाँ पे nc0 लिखा है तो इसको क्या लिखेंगे, फर्स्ट टर्म। ऐसे ही अगर यहाँ पे ncr लिखा गया है तो r plus 1th, it's not rth, r plus 1th। इसी को क्या बोला गया, General Term. अब हम लोग कुछ एक्सपेंशन यहाँ ले लेते हैं, इनके General Term आपके सामने लिख के दिखाएंगे, जैसे कि आप इसी के बेस पर आगे बाइनोमियल के General Term लिख सकते हैं। तो यहां पर देखिए 4cr, पहला पद क्या है यहाँ पर, फर्स्ट टर्म इस 3x है और इसका 2y, तो 3x की पावर हमने बनाया था इसका इसका difference 4 minus r, it's not n, यहाँ पे इंडेक्स 4 है, और 2y की पावर ये r। जैसे यहाँ पे लिखते हैं तो हम लोग 4cr, अब पहला टर्म क्या है 2x, तो 2x में इसका इसका डिफरेंस 4 माइनस are. अब जब दूसरा टर्म है तो -3y लेंगे, क्या लेंगे, -3y, तो -3y की पावर r। ऐसे यहाँ लिखते जाएंगे डायरेक्टली हम लोग। अब 10cr root x की पावर 10 माइनस are और रूट वाई की पावर r लिख देंगे। इसमें अगर लिखना चाहेंगे हम लोग <clears throat> 6cr first term है यहाँ पे 2x upon 3 की power 6 minus r, second term with the sign, sign भी ध्यान रखते हैं हम लोग, तो माइनस 3 अपॉन 2x की पावर r। अब यहाँ पर तो हम लोग क्या करेंगे, इसको हाँ 1 प्लस इसको एक टर्म मान लिया, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे 5cr 1 की पावर 5 माइनस are, और दूसरा पद हमने यहाँ ये माना है तो 2x minus 3x square की पावर r। तो ऐसे हम लोगों ने एक्सपेंशन के General Term देख लिए बारी बारी से, इससे आपको बहुत ही हेल्प मिलेगी। आप इसको ध्यान रखिए, एक्सपेंशन में General Term लिखना बहुत ही ज़रूरी है, इसी सारे क्वेश्चंस लगने वाले हैं। अब हम लोग यहाँ पे उन्हीं एक्सपेंशन में कोई पर्टिकुलर टर्म्स लिखते हैं, जैसे थर्ड टर्म, फोर्थ टर्म, इससे हम लोग क्या करेंगे, कोई भी टर्म लिखने में हमें हेल्प मिलेगी और आसानी से हम लोग लिख पाएंगे। तो यहाँ पर जैसे लिखना हो तो 4c2 3x की पावर, इसका इसका डिफरेंस 2 और 2y की पावर 2। यहाँ पे लिखना हो, फोर्थ टर्म लिखना है तो 4c3 हमेशा इससे कम रहेगा, और 2x की पावर, इसका इसका अंतर 1 और with the sign minus 3y की पावर ये वाला इंडेक्स। यहाँ पर 7 टर्म लिखना है तो 10c6 हमेशा इससे कम, और रूट एक्स की वाई पावर, इसका इसका डिफरेंस 4, यहाँ पे रूट वाई की पावर 6। यहाँ पे लिखना है 5 T5 fifth term, तो 6c क्या होगा भाई, हमने बोला था इससे कम, तो 4। पहला टर्म क्या है 2x upon 3, इसका डिफरेंस 2, यहाँ पे क्या है माइनस 3 by 2x की पावर 4।
3 upon 2
अब यहाँ पे लिखना है हमें T3, तो 5c2
1 की पावर 3
1 की पावर, इसका इसका डिफरेंस 3, 1 है मतलब उसका कोई ज़्यादा रिलेवेंस नहीं है। यहाँ पे 2x minus
3x square की पावर 2
की पावर यहाँ पर ये 2। तो बाइनोमियल एक्सपेंशन में अब पर्टिकुलर टर्म कैसे लिखे जाएंगे ये हमने देखा, तो कोई भी टर्म पर्टिकुलर टर्म लिख सकते हैं, General Term हम लिख सकते हैं। अगर हम लोग यहाँ पर ये आसानी से कर सकते हैं तो आगे क्वेश्चंस भी लगा सकते हैं। अब ये वाला क्वेश्चन जो हम लोग ले रहे हैं, यहाँ से अब हम लोग धीमे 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 कॉन्सेप्ट पे और आगे बढ़ रहे हैं। इस वाले क्वेश्चन को इत्मीनान से हम लोग देखेंगे कि कैसे लगाते हैं। Coefficient of x power 7 in the expansion of x square plus 1 upon x power 31। हमें कोफिशिएंट ऑफ x power 7 चाहिए। अब जैसे कि यहाँ लिखा हुआ है 3x square minus 4x plus 1, अगर पूछा जाए कि coefficient of x square और अगर पूछा जाए कोफिशिएंट ऑफ x, अगर पूछे जाए coefficient of independent of x, तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट 3 है, कोफिशिएंट ऑफ x क्या है, विद साइन -1। ऐसा टर्म जिसका जो इंडिपेंडेंट ऑफ x है मतलब कांस्टेंट, that is 1, यानी x की पावर 0 वाला टर्म चाहिए। इस बात को हम ध्यान रखेंगे, इसी कॉन्सेप्ट को हम लोग बाइनोमियल में यूज करेंगे। तो सबसे पहले आप General Term निकाल लीजिए, 31 CR x square की पावर 31 माइनस are और 1 अपॉन एक्स की पावर are. अब यहाँ पर x की पावर अलग अलग कर लीजिए, तो यहाँ पे 62 माइनस 2r और x की पावर माइनस are, तो ये आया 31 CR x की पावर 62 माइनस 3r। अब हमें चाहिए कोफिशिएंट ऑफ x की पावर 7, मतलब वो टर्म जिसमें x की पावर 7 आ रहा हो। तो हम लोग क्या करेंगे, ये जो पावर है उसको 7 बना देंगे, 62 माइनस 3r बराबर 7। मैं रिपीट कर रहा हूं, अगर आप कोई चीज मिस कर गए, x की पावर 7 निकालना है इसके एक्सपेंशन में, तो हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले General Term निकाल लेंगे, जो आपके कोफिशिएंट है, जो कांस्टेंट है, उनको अलग कर लेंगे और x की पावर जो भी होगी वो पूरा मैनेज कर लेंगे। अब हमें कोफिशिएंट ऑफ x power 7 चाहिए, तो यही General Term है, केवल r की वैल्यू फाइंड करनी है। तो हम क्या करेंगे, हमें x की पावर जो भी है और जो भी कोफिशिएंट जिसका चाहिए उसको उससे कंपेयर करके बराबर कर देंगे। अब हम r की वैल्यू निकालने वाले हैं, तो 62 माइनस 7 बराबर 3r, तो r निकालेंगे यहाँ पे, तो कितना हो जाएगा यहाँ पे 55/3। अब यहाँ पे बाई चांस क्या हुआ कि जो हमने क्वेश्चन उठाया वो क्वेश्चन में r की वैल्यू फ्रैक्शन आ गई। अब जैसे कोई फॉर एग्जांपल अगर कोई बोले कि हमने 4.5 वर्कर लिए हैं, 4.5 वर्कर काम कर रहे हैं, 2.5 आदमी काम कर रहे हैं या -2 कर रहे हैं, तो कभी भी r की वैल्यू फ्रैक्शन में आती है, इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, r की वैल्यू निगेटिव आती है, जैसे यहाँ पे आई है, तो नो सच टर्म एग्जिस्ट, मतलब ऐसा कोई इसमें टर्म नहीं होगा एक्सपेंशन में। मेरी बात ध्यान रखें कि r की वैल्यू पॉजिटिव इंटीजर और जीरो के अलावा कुछ भी और आ गई फ्रैक्शन या निगेटिव, तो यानी कि इस वाले एक्सपेंशन में आपको x की पावर 7 नहीं मिलेगा। ठीक, बाइनोमियल में ये कॉन्सेप्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसलिए हम एक और क्वेश्चन ले रहे हैं। यहाँ पे देखिए कि coefficient of x power 6 in the expansion of 3x square minus 1 upon 3x की पावर 9। तो हमने क्या किया, यहाँ पे आपको General Term सॉल्व किया है। General Term निकालना आप जान गए थे, General Term को सॉल्व किया। देखो निगेटिव जो भी होगा -1 की पावर are उसको भी बाहर निकाल लेंगे, क्योंकि वो प्लस और माइनस डिसाइड करेगा कि पॉजिटिव होगा निगेटिव। कोफिशिएंट सारे हमने अलग कर लिए और x की पावर अलग कर ली। इतना हमने पिछले वाले क्वेश्चन में रिपीट किया था, बताया था इत्मीनान से, वो आपको समझ में आ गया होगा। हम आगे बढ़ते हैं। हमें कोफिशिएंट ऑफ, यहाँ से हम लोग आगे बढ़ रहे हैं, कोफिशिएंट ऑफ x की पावर 6 चाहिए। हमने बोला कि x इसकी पावर जो General Term में पावर है उसको हम लोग क्या बना देंगे 6, यानी 18 माइनस 3r को क्या रख देंगे 6। तो 18 माइनस 6 बराबर 3r, तो r बराबर क्या आ जाएगा और 12/3 that is 4। क्या आ गया? अगर वो पूछता है कि टर्म, मेरी बात ध्यान रखें, अगर बोला which term, कौन सा टर्म या कौन सा पद, तो TR plus 1, तो क्या हो जाएगा T4 plus 1 that is T5। यानी कि फिफ्थ टर्म ऐसा होगा जिसमें x की पावर 6 आएगा। अगर पूछता है कोफिशिएंट, बात ध्यान देने वाली बात है, अगर वो पूछता है कोफिशिएंट क्या होगा तो आप क्या करेंगे, जो आपका General Term था उसमें जो कांस्टेंट है वेरिएबल को छोड़ के, वहां पर r की वैल्यू क्या रखने वाले हैं 4। तो -1 की पावर 4, 9c4 और 3 की पावर -4। अब ये जानते हैं कि ये कैसा हो जाएगा पॉजिटिव। तो 9c4 3 की पावर -4 को सॉल्व कर लेंगे, जो न्यूमेरिक वैल्यू आएगी वही x की पावर 6 का क्या होगा कोफिशिएंट। अब आंसर कैसे दिया गया ऑप्शन में, वो ऑप्शन तय करेगा, कोफिशिएंट को सॉल्व करके लिखना है या ऐसे लिख देना, ये आंसर तय करेगा। ठीक है, तो हम लोग यहाँ पे क्वेश्चन में जो पहले देख चुके हैं वैसा ही क्वेश्चन सेम दोबारा रिपीट कर रहे हैं, जिससे कि आपकी प्रैक्टिस हो जाए, क्योंकि वहाँ पे फ्रैक्शन वैल्यू आ गई थी। तो x के पास 6 निकालना है, तो हमने क्या किया कि अब आपके टाइम को सेव करने के लिए पहले से हमने इतना सॉल्व कर दिया है, क्योंकि ये वाला स्टेप हम लोग दोबारा बता चुके थे, पहले ही बता चुके थे ऑलरेडी। General Term को ऐसे यहाँ पर लेके आए, ये आप General Term निकालना जान चुके हैं। ठीक है, अब कोफिशिएंट ऑफ x की पावर 6 चाहिए हमें, बात ध्यान दें यहाँ से कोफिशिएंट ऑफ x की पावर 6 चाहिए। तो हमने General Term में देखो इतना कोफिशिएंट अलग कर लिया, मतलब कांस्टेंट टर्म अलग कर लिया है, x को अलग कर लिया। x की पावर 6 चाहिए तो हम x की पावर जो भी यहाँ पे है r के पर टर्म में उसको हम 6 बनाएंगे। तो यानी कि इसको हम कंपेयर करें 8 माइनस 3r से 6 को, तो 3r बराबर 18 माइनस 6, r बराबर आएगा 12/3 that is 4। अब यहाँ ध्यान देने वाली बात है, यहाँ पे स्टूडेंट थोड़ा कंफ्यूज हो जाता है। ठीक है, r की वैल्यू कितनी आई 4, तो अगर पूछे which term, Which term, term की बात करें तो हम लोग क्या करेंगे, T r plus 1 that is T5। Term कौन सा हो जाएगा हमारा, 5, फिफ्थ टर्म होगा। स्ट्रिक्टली मैं बता रहा हूं कि r की जो वैल्यू आएगी उससे एक बढ़ा के टर्म को कंसीडर करेंगे। पांचवें पद यानी फिफ्थ टर्म में x की पावर 6 आएगा। अब अगर कोफिशिएंट पूछे, क्या पूछा कि कोफिशिएंट कितना होगा x power 6 का, दो अलग अलग क्वेश्चन है। टर्म पूछा गया तो ये आंसर आया, कोफिशिएंट पूछा गया तो कोफिशिएंट यानी r की वैल्यू 4, 5 नहीं 4 यहां पर इस कांस्टेंट में रखेंगे तो -1 की पावर 4, 9c4 और 3 की पावर 9 माइनस 8 हो जाएगा। ओके, तो ये तो हो गया पॉजिटिव, ये हो गया 3, तो 3 इंटू 9c4। अब आंसर डिपेंड करता है कि आंसर कैसे दिया गया ऑप्शन में, वो आप सॉल्व कर लेंगे। ठीक, तो इस वाले क्वेश्चन को हम लोग ले रहे हैं, the term independent of x in the expansion of 3x² by 2 minus 1 upon 3x की पावर 9, इंडिपेंडेंट ऑफ x, तो बताएगा the term independent of x that is x की पावर 0, वो टर्म जिसमें x की पावर क्या है, 0 है। तो हमने वही काम किया, General Term हमने बोला ही है कि बार बार आपके सामने लिखा जाए, बार बार बताया जाए, इससे आपका टाइम वेस्ट होगा। हमने यहाँ पर General Term में यहाँ तक आ गए, जो भी कांस्टेंट था, जो कोफिशिएंट बनने वाला है उसको अलग कर लिया और x वाला टर्म अलग कर लिया। अब हमें वो टर्म ढूंढना है जिसमें x की पावर क्या बन जाए, 0। x power 0 बन जाएगा तो x power 0 1 होता है कांस्टेंट, मतलब वो टर्म क्या इस एक्सपेंशन में कांस्टेंट टर्म आ रहा है कि नहीं आ रहा, आ रहा है तो वो कौन सा होगा। तो हमें क्या बताएगा, ये पावर, ये 18 माइनस 3r को क्या कर दें हम लोग, 0 कर दें। R की वैल्यू आई 18/3। क्या ये इंटीजर पॉजिटिव इंटीजर आई? हाँ आई। अगर पॉजिटिव इंटीजर I, r आया 6, तो हमने बोला था हमेशा टर्म जो कंसीडर करेंगे वो T r plus 1, T r plus 1 इसका मतलब T6 plus 1 that is T7। तो क्योंकि पहले से हम लोग General Term जब कंसीडर कर चुके हैं, बात ध्यान देने वाली है, तो जो हमने यहाँ पे General Term कंसीडर किया है ऑलरेडी हम लोग T r plus 1 माना है, क्या माना है? तो जब भी आर आएगा उससे एक ज्यादा ही टर्म कंसीडर किया जाएगा, ये ऑलरेडी सपोजिशन किया जा चुका है। तो यहाँ पे सेवन टर्म ही क्या होगा, सेवन टर्म क्या होगा, <laughs> Independent term. Seven term क्या होगा? Independent term. Six term नहीं होगा, सेवन तो सेवन्थ होगा। बात ही बात बताई जा रही कि सेवन्थ सेवन्थ है, सिक्स सिक्स है, उसका ऐसे लेना देना कि नहीं एक कम हो जाता है। आर की वैल्यू 6 है, पद तो कौन सा है? सातवां ही है, ठीक है। मतलब पहले गिने तो पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा और फिर सातवीं पोजीशन पे ऐसा, सातवीं पोजीशन में ऐसा होगा जो कांस्टेंट बन जाएगा। अगर कोफिशिएंट ऑफ इंडिपेंडेंट टर्म पूछा जाए कि कोफिशिएंट क्या होगा, तो आर की वैल्यू क्या रखेंगे हम लोग, इसमें 6 रख देंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, कोफिशिएंट आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ऐसे क्वेश्चंस हम लोग देख लेंगे और हमारा टारगेट है कि उन सारे स्टूडेंट्स को जो बेसिक लेवल पे अभी पढ़ रहे हैं, जो बिल्कुल बिगिनर्स हैं, तो जिनको कॉन्सेप्ट दिया जाए। अभी हमारा टारगेट बिल्कुल ये नहीं है कि क्वेश्चंस जो आए हुए एग्जाम में, हम लोगों ने पिछली बार भी Nimcet के और बाकी सारे पेपर्स के सॉल्यूशंस दिए थे, टॉपिक वाइज सॉल्यूशंस दिए थे, तो वो बात तब आएगी जब पेपर्स का रिलेवेंस आएगा। अभी जो बिल्कुल ओपन करके कोई टॉपिक पढ़ना चाहते हैं, शुरुआत कर रहे हैं, तो जैसे हमने वेक्टर की सीरीज डाली थी, ऐसे हम बारी बारी से बाइनोमियल की सीरीज डाल रहे हैं। अभी कुछ क्वेश्चंस हम लोग आपके प्रैक्टिस के लिए दे रहे हैं, आप उनको लगा लेना। तो बिल्कुल लास्ट में हम लोग जैसा कि जब भी आप कोई लेसन या कोई भी चीज़ आप सीख रहे हैं, जब तक कि आप उसका प्रैक्टिस नहीं करेंगे, जब तक आप उसको प्रैक्टिकली अप्लाई नहीं करेंगे, तो वो अधूरा माना जाता है। तो जो हमने आज का सेशन लिया है, आज जो अभी कॉन्सेप्ट बताया है, आपके सामने 5 क्वेश्चंस हैं। Coefficient of x square in the expansion of this, coefficient of x power 18 in the expansion of this, ऐसे हमने 5 क्वेश्चन दिए हैं। कम से कम ये 5 क्वेश्चन तो आप कर ही लें। उसके अलावा आप कोई टेक्स्ट बुक फॉलो करें, बेसिक सी टेक्स्ट बुक, बहुत सारे अच्छे अच्छे राइटर्स हैं, उनमें से कोई एक टेक्स्ट बुक आप ले लें बिगनिंग लेवल पे, और उस बेसिक टेक्स्ट बुक को इस वीडियो के साथ, जैसे इस वीडियो को जब पढ़ रहे हैं तो ऐसा नहीं कि आपने इसको पढ़ते चले जा रहे हैं, कोई कॉन्सेप्ट देखा, कोई क्वेश्चन देखा, आप उसको पॉज कर दीजिए, उस टाइप के 2-4 क्वेश्चन आप लगा लीजिए। तो कम से कम ये अगर 10 मिनट का वीडियो है तो 1 आवर से लगभग आपको प्रैक्टिस करनी है। अगर आप ऐसा करेंगे, फिर जो डाउट्स आते हैं वो आप नेक्स्ट सेशन में आपको मिलेंगे। ऐसे आप करते रहेंगे तो आपका बाइनोमियल कंप्लीट हो जाएगा लगभग 1 वीक में। अगर आपने सारे वीडियोस लगातार आपने एक ही दिन में देख डाले, 1 घंटे में निपटा दिए, मतलब कहने का मतलब, तो मुझे नहीं लगता कि उससे आप कुछ सीख पाएंगे, ठीक है।